हाई फ्रेंट्स वोलकम टू मैं चैनल तो वीडियो का जो थामनेल है वो देखकर आपको पता चल चुका है कि मैं किस टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूं तो आज का जो टॉपिक है वो है कि हाउट टू होल्टा पेँसल तो मैं इस पेंसिल को साइट पे रखते हूं और इस पेंसिल से मैं दीखा रहा हूँ के कैसे हम को एक पेंसिल को होल्ट करना चाहिए सायद आफ लोग को लग रहा है के हम लोग तो छोटा से ही ये जो पेंसिल होल्ड करते आ रहे हैं तो इसमें नहीं क्या बात है लेकिन वो वाली बात नहीं है हम लोग को पेंसिल बहुत डिफरेंट तरीके से पकड़ना आना चाहिए क्योंकि आप अगर ड्रॉइंग स्किल्ज को इंप्रूब करना चाहते हैं और डिफरेंट टेक्निक्स सीखना चाहते हैं तो आपको पेंसिल अच्छे से होल्ड करना आना चाहिए और मैं यहां पे एक मार्कर के मदद से दिखा रहा हूँ के pencil में कितना holding point होता है और वो जो point' है वो मैं mark कर रहा हूं अब यहां पे देख सकते हैं तो या जो पहला point है वह मक्सीमम लोग जो इस point पर pencil को hold करते हैं यही वह point है बिल्कुल front का जो point और यह पॉइंट लेट के बिल्कुल और होता है और बच्चें और मैक्सिमम लोग इस पॉइंट पे ही होल्ड करते हैं मैं यहां पे तीन पॉइंट कर रहा हूं यह है Second Point और अब जो पॉइंट मैं बनने जा रहा हूं वह है Third Point तो मैं यहां पे बिल्कुल पॉइंट नमर वान पे इस पेंसिल को होल्ड कर रहा हूँ और शो कर रहा हूँ कि कैसे इसका जो एफेक्ट है उसको हमें देखने को मिलता है यह देखिए अब देख सकते हैं तो यह जो लाइन्स मैं खीच रहा हूँ यह लाइन्स बिल्कुल डार्क और एकदम शार्प है इससे हमें पता चलता है कि यह जो पॉइंट है इस पॉइंट से हमको जो आउट लाइन है वो हमको करना नहीं चाहिए यह पॉइंट सिर्फ राइटिंग और शार्प ड्रॉइंग के लिए यूज होता है और पेंटिंग का आउट लाइन के लिए यह बिल्कुल भी नहीं यूज करना चाहिए और पेंटिंग का जो आउट लाइण है उसके लिए आप ये फॉर्ण यूसज कर सकते हैं ये जो सेकंड वाला पॉर्ण है सेकंड वाला होल्डिंग पॉर्णT का यूज करके आप आउट लाइन कि खीच सकते हैं क्यूंकि इससे जो लाइन्स बनता है यह बहुत ही लाइटर होता है तो यह जो सेम ग्रेट का पेंसिल आपको डिफरेंट होल्डिंग जो पॉइंट है इसके लिए आपको different colors में available हो रहा है आप देख सकते हैं कहीं पे dark और कहीं पे lighter shade समको दीखने को मिलता है ये just आपको जो पकड़ने का जो point है इसके लिए ये चीज डिफार कर रहा है तो अब आते हैं ये third point पर और ये जो third point है ये outline करने के लिए use नहीं होता है तो ये जो third point है ये हमको सिर्फ light shading के लिए ही use आता है अब यहां पर देख सकते हैं ये बिल्कुल third point है और हम इस तरीके से भी इस pencil को hold कर सकते हैं मैं जिस तरीके से दिखा रहा हूं ये भी एक hold करने का process है और इससे आपको बहुत ही light shade मिलेगा जिससे आप बहुत ही बड़ा area को एक साथ shade कर पाएंगे जिससे हमको बहुत ही regular light shade मिलता है अब इसका भी use कर सकते हैं और ये वाला जो hold करने का process है इससे आपका जो viewpoint area है यानि कि आप जिस area को आप देख पा रहे हैं उस area को बढ़ा देता है यानि कि आपको जो देखने का ability है वो area बढ़ जाता है इससे आप बहुत ही अच्छे से drawing को देख पाते हैं जिससे आपका जो drawing है वो अच्छा बनता है क्योंकि आप जिदना देखोगे उतना ही अच्छे से आप चीजों को बना पाऊगे और अब आता है फिफ्ट पॉइंट तो यह रहा फास्ट पॉइंट सेकेंड थार्ड एंड फॉर्थ अब मैं दिखाऊंगा कि फिफ्ट पॉइंट पे यानि कि जो most important पॉइंट है वो मैं लास्ट पे दिखा रहा हूं और यह जो point है यह बहुत ही easy to determine है यानि कि आप बहुत ही अच्छे से इसको identify कर सकते हैं मैं इसका process आपको दिखा रहा हूं यह देखिए मैं अब इस बक्त जो कर रहा हूं वह है इस pencil को balance करना एक उंगली पे मैं इस pencil को balance कर रहा हूं आप देख सकते हैं इसका जो balancing point है यानि कि इसका center of mass यहां पर मैं एक point कर रहा हूं एक identifying mark तो यह जो mark मैं कर रहा हूं यही अब तो हम जब इस pencil का center of mass पे हमारा holding point करते हैं तब इस pencil का जो rotation है यह बहुत ही better in होता है और इस rotation का use करके हम हम बहुत ही larger areas को shade कर सकते हैं और हम circle भी बहुत ही easy तरीके से बना सकते हैं मैं आपको दिखा रहा हूं कि कैसे यह जो point है यह बहुत ही अच्छे से rotate हो रहा है मैं आपको थोड़ा area shade करके दिखा रहा हूं कि कैसे यह easily shade हो रहा है so friends यही रहा हो पांच तरीका तो तब तक वीडियो को end करते हैं और मिलते हैं next वीडियो के तब तक के लिए bye bye thank you for watching